कि अभुट पैलो मेरे फैयरे साथियों आपका फागत है हमारे अपने यूटुब चैनल इस टडी सरकल 360 जी हां साथियों आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल किसी में साथियों मैं बता दूँ इस चैनल के मादम से आज की वीडियो में मैं आपको CTI के बारे में फूल इंपॉर्मेशन देने वाला हूं और मैं बता दूँ कि इस साल 2020 में CTI की अडमिशन की क्या प्रोसेस होगी कब उसका फॉर्म फिलफ होगा उसके बारे में पूरी डीटेल में हम आपको बताने वाले हैं तो आप वीडियो को बिना कि स्कीप के वेडियो के लाश्ट तक इंडिया को असल भारत के अंदरगत यह चीजे यह नियम यह हमारा नोटिस जारी हुआ इस नोटिस के बारे में हम बताने वाले हैं कि DGT ने बहुत बड़ा नोटिस जारी किया और यह नोटिस क्या है तो CITS 222 के प्रोसेक्टर के पूरी डीटेल में आपको बताने वाले हैं तो खास बाते क्या-क्या होंगी तो मैं बता दूं आपको कि आपको इंट्रेस एक्जाम देना पड़ता है इसके वारे में बताने वाला हूं इसकी क्या होती है इसकी क्राइटरिया क्या होती इसके बारे में आपको बताने वाला हूं फिर इंट्रेस एक्जाम की टेस् पर इसके फी की आवोगी और बर भी मोटने में वेफरेमें अबर को बताने वाले हैं तो मैं बतांब रहुता za कि इसके उने चाहते हैं जाना जाते हैं या बविश में बनने के उमिद रखते त के बाद या इन्डिया करते हैं सUI करूछ करना बारे हैं इसके वारे में ये बहुत ही इंपॉर्टन आपको फ्राइब जाना ज़रूरी थें सको आपको6 थेना पड़ hopeless बाद आप आई टीचर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं तो मैं पता दूँ कि जो अगस सीजन में जो इडिविसन होने वाला है उसा प्रोग्राम करवाते हैं जो आपको आपको 28 आली इंडिया लेवल में 28 नेसिटिया है और 6 इस्टेट लेवल पे हैं और 12 जो है प्राइबेट इंस्ट्यूट हैं CITS के कि इस्टिया या सी आईटीयस के हैं CITS का फूल फॉर्म क्या होता हैं क्राफ्ट इंडिया ट्रेनिंग कोर्स यह होता है अब मैं बता दू कि यह आली इंडिया लेवल पे टेस्ट करा आयाता है और यह बहुत ही थपनी होता है यदि आप जिस ट्रेट से आईटियाई किया है अगैं कि सीटीयस का जो डेट है अलेवल ऑने वाला है जो लोग हमारे शाथी लोग पिछली साल में अडिया है मैं बता दू कि इसका जो फॉर्म का डेट है इसका पूरा फॉर्म फिलब हो गया तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं इसका फॉर्म फिलब इस्टार्ट हो गया है इसको फॉर्म फिलब देखने के लिए आप जा सकते हैं निमी अनलाइन एडमिशन की वेपसाइट पर जाके आप वहां पर देख सकते हैं और मैं बताना चाहूंगा आपको कि इसका जो लास्ट डेट रिश्टेशन का 27 जून पांच बजे साम तक आप फॉर्म को फिलब कर सकते हैं फिर करा डेट आप इंट्रेस एक्जाम को जो डेट है वो 29 जूलाई को 22 में होने वाला है यह बहुत बड़ा अपडेट जदिया है बहुत बड़ी राहत देदी है आप लोग इंतजार कर रहते हैं जो लोग आईटिया की टीचर बनना चाहते हैं उनको सबसे बहुत जरू क्योंकि डीजीटी ने नियम लागू कर दिया है यदि आप आईटियाई में टीचर बनना चाहते हैं तो आपके पास CTI की डिग्री होना पाती आवस्यक है इसकी एलिजिबली क्राइटरिया की बात कर दिया जा तो मैं बता दू कि यदि आप न्सीपीटी आईटियाई से सब्सक्राइब बहुते हैं तो आसानी से आप इसी टेश्ट को दे के डिजिटी मैं CITS में आप मैं बता दूँ कि जो स्थे जो कूर्सिज रोते हैं जो इसका जो इसका कोई लिमिट का कोई क्राइटरिय इन्होंने नहीं रखाए डिजिटी नहीं कि अब 30 साल पर 30 साल के बाद आब इसको नहीं का साथ इस यदि आप इस टेस्ट को देकर इसका अपने सकते हैं और इसका प्रसिच्चन ले सकते हैं एक साल में अब रही बात इसकी इंटरेस एकजाम की जो फी होते हैं वो जर्नरल के लिए जर्नरल के लिए 500 रुपय कितना 500 रुपय दिना पड़ेगा यदि आप यसी रश्टी ओ सब्सक्राइब करने पड़ेगे ओभी क्या आनलाइन वहीं कैसे आनलाइन युजिन नेट बैंकिंग क्रेडिट कार्ड डेविट कार्ड के माध्यम से इस पैसे को इस इंजामनेशन फी को पेड कर सकते हैं साथी साथ मैं बता दू कि जो इसका इजाम परटन होता है मैंने सब्सक्राइब करता है तो लाजिकल और नियुमेरिक और रिजिनी टाइप के कुश्चिन सब्सक्राइब कर आएगे बहुत सारे वीडियो डाले गया है आप वहां से जाके त्यारी कर सकते हैं आए जखते हैं इसमें एडमिसन फी कितने होती है फीर क्रेश्टियसन फी क्या उतना होता है लबुरी टीपोजिट कितना होती है टौटल आकको अधि गवर्मेंट में है तो 570 रुपे में पूरे साल की फीव कि खतन हो सकती है फीर आप देख सकते हैं फ्राइवेट जेनल में पंदर सब्सक्राइब कर सकते हैं अब मैं बता दूँ आपको पराप्त होगा तो यह 13 जुलाइक से 18 जुलाइक को आपको पराप्त हो जाएगा और लाइडेट रेसीविंग अफ्लिकेशन 27 चैसाइस चैसाइस पांच बिजए साम तक आपका यह सब्सक्राइब करेंगा 27 जून तक और 13-18 के बीच में आपका हाल टिकेट डाउनलोड होने लगा पिर इसके हाल टिकेट डाउनलोड करने के लिए निम्मी के वेवसाइट पर आप जाके देख सकते हैं आप सारी यह जो भी नोटीस हैं आप अराम से गिट कर सकते हैं और भी स से हैं तो हमारे इस चैनल से जुड़े रही है आपको CITS के इंट्रेस एजाम की तयारी भी कराए जाएगी और कराए गया है बहुत सारे कोस्टेंस डाले गया है जो बहुत ही इंपोर्टेंट है इसके बाले हमें दो बार एजाम दिया है बहुत ही बैतरी इंडंक से मैं आ रही है आप इंपोर्टेंट के बारे में हम बात कर रहते हैं कि 15 जून 2020 में अनलाइन अप्लिकेशन स्टार्ट होने वाला है 27 जून पांच बीच साम तक यह आपका फॉर्म किया जाएगा मौक की जामने सब्सक्राइब यानि कि 13-18 जूलाइक के बीच में यह जुन नीमी ह सब्सक्राइब के बीच में हाल टिकर्ट भी डाउनलोड कराया जाएगा उन्नाइस और बीस को बहुत ही इंपोर्टेंट डेट है उन्नाइस और विस जुलाई को कम्प्यूटर बेस्ट जैने कि सीविटी टेस्ट कराया जाएगा वी आनलाइन प्रिक्रिया के मादम थे ए का कॉंसिलिंग होगा फिर बारे से सतरे में सिकेंड फेज होगा और थर्ड पेज में और नए से चोदीस चोविस अगस्त के बीच में ठोड कांसलिंग होगी साथिक बहुत ही इंपोर्टेंट डेट को आप अपने पास कहीं ने कहीं स्कीन सौर्ट लेकर रख दिए इसका ह आपको पीडियो प्रवाइट करा देंगे आपने चैनल की डिस्विशन बॉक्स में ताप लोग मारे चैनल से लगता जुड़े रहेगा और इस वीडियो को जरा-जरा सेर करने में हमारी मदद कीजिएगा अब आ यह देख लेते हैं कि इसका जो एक्जाम सेंटर होता है कह कि आल इंडिया में 26 जगह इसका एक्जाम सेंटर बनाया जाता है जैसे कि अगरतला रहावाद बैंगलोरू कालिकट चन्ने देहरादून हैदरावाद जैपूर साथी साथ पट्रना जियां बिहार में भी वनता है राजपूरा सिमला में बनता है लुदियाना में बनता है हो जैसी तो एक कर देहिए चानपूर कोलकता में 26 घर का नोटिस जेद्र देए है कि यहीं पेड़ आपका इज्याम होगा तो आपको पसंद आया होगा यदि आपको पसंद आया होगा यदि आपको अच्छा लगा तो आप लोग हमें इस वीडियो को जरूर लाइक और शेयर कर दिजाएगा अब देख सकते हैं यहां पर सीधा दे सकते हैं कारपेंटर सेटरिंग हास्पिटलिटी कंप्यूटर सब्सक्राइब करती है तो पूरी इंपॉरमेशन हमने आपको दे दिया ऐसी इंपॉरमेशन गेट करने के लिए पाने के लिए आप हमारे चनल इस्ट्री सर्कल तीन साथ की मादें से जूड़ रही है आयोगे वीडियो पसंद आया होगा यदि आपको पसंद आया हो तो आप हमरे साथ हैसे जुड़े रही है कि लिस्ट आप सी आइट सी टीस ट्राइब कर देख सकते हैं कि इन्होंने टोटल कितने दिया है यह और भी ट्रेट सी इन्होंने दे दिया है थाटी सिक्स ट्रेट इन्होंने आगे प्रवाइट कर रहा है अब को पसंद आया हो तो आप मेरे साथ इसे जुड़े रही है आप यह जानकारी पर आप तक करने के लिए जय हिन्ज वारत अज के लिए इस वीडियो को यहीं रोखते हैं